कुंडगाउं चीले के फरस गाउं नेशनल हाईवे 30 जुलना डिही के पास बिती मध्यरात्री लगभग दो बजे धमतरी से जगदलपुर जा रही मुर्गियों से भरी पीकप वाहन रोड के किनारे पेट से टकरा कर गिर गई टकर इतनी जोड़दार थी कि वाहन परिचालक सहित सैक्टो मुर्गियों की मौथ हो कई बही चालक गंभी रूप से खायल हुआ है खरस गाउं थाने से मिले जानकारी के अनुसार धमतरी निवासी लखी नागरची और इश्वर साहू ग्राम हरन चीरई निवासी यह दोनों वाहन में सबार थे यह दोनों पिकप वाहन क्रमांग CG05AP2067 में धमतरी से मुर्गी भरकर जक्तरपूर छोडने जा रहे थे इसी दवरान नेशनल हाईवे 30 छुलनाडी के पास रोड किनारे पेड से इनकी वाहन टकरा गई कुंडगाउसी रामकुमार भार्दवाज की रिपोर्ट जिसके सव को पी एम के लिए इसी रवाना किया गया है वहीं चालक गंबिरुस्वर गहला जसे उप्चार रेतो उसी फरसद गाउँ भेजा गया है उप्चार रेती उप्चार चे उसकी चल रही है कारवाई भी चल रही है